नमस्कार दोस्तों, मैं rakeshreja एक बार फिर हाजिर हूं आपके लिए बाजार पे राय का एक नया एपिसोड लेकर। बाजार पे राय में हम लोग चर्चा करते हैं Global Market की, ग्लोबल इवेंट्स की, Crude, Dollar, Gold, Silver की और इन सब का भारतीय बाजार पर क्या असर रहा और क्या असर रहेगा उन सब की। साथ में मैं लेकर आता हूं कुछ ऐसे आ, मौके जहां आप ट्रेड करके कुछ पैसा कमा सकते हैं, चाहे वो Nifty Banknifty में हो, चाहे वो Crude में, Gold में हो, या फिर ऐसे कुछ स्टॉक्स जहां आप अगले हफ्ते ट्रेड करके पैसे कमा सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं इस डिस्क्लेमर के साथ में कि मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं हूं और यहां जो भी मैं इंफॉर्मेशन लेकर आ रहा हूं वो एजुकेशनल पर्पज से है। और इस इंफॉर्मेशन को लेकर अगर आप कोई भी आप ट्रेड कर रहे हैं तो इसके पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह लें, या फिर आप अपने जिम्मेदारी पे जो भी ट्रेड करना चाहते हैं वो करें, क्योंकि stockmarket में ट्रेड करना ये जोखिम भरा होता है और ये जोखिम क्या है ये आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। आ, हमेशा की तरह फिर एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको ये कंटेंट पसंद आता है तो इसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलो ये तो हो गई सारी बात। अब बढ़ते हैं उन बातों को जिसके लिए ये हम वीडियो बना रहे हैं। तो शुरुआत करते हैं ग्लोबल इवेंट से। तो ग्लोबल इवेंट जनरली हम लोग देखते हैं कि वो होती है अमेरिका से रिलेटेड। तो शुरुआत करते हैं अमेरिका से। देखो, अमेरिका में दो तीन जो डेटा आए इस बार वो बड़े जो चीज़ हुई वो इम्पोर्टेंट है। एक तो जो सेंट लुइस के जो फेड चेयरमैन हैं बुलार्ड, तो उन्होंने कहा है कि वो अभी भी ये नहीं समझते हैं कि अमेरिकन जो महंगाई है, इन्फ्लेशन है, वो पीक आउट हो गया। मतलब नाइन पॉइंट वन से जो हम लोग ने पीछे देखा कि ये कम होके एट पॉइंट फाइव हो गया था, तो लोगों ने इसको ये समझ लिया कि अब ये अपने पीक से नीचे आना शुरू हो गया है। लेकिन उनका ये कहना है कि ये थोड़ी कहना जल्दबाजी होगी। अब ये जल्दबाजी क्यों होगी? क्योंकि अगर हम लोग बाकी जो डेटा है अमेरिका का वहाँ देखेंगे तो वहाँ अभी भी ग्रोथ में काफ़ी मोस्ट मोस्टली सारे सेक्टर में अच्छा एक डिमांड दिख रहा है। अगर रिटेल सेल्स के आंकड़े देखे जाएंगे तो वो वहाँ अभी अच्छी बढ़ोतरी है। और अगर जॉब डेटा देखा जाए तो जॉब डेटा में हम लोग ये देखेंगे कि वहाँ भी अभी एम्प्लॉय अनएम्प्लॉयमेंट अपने फिफ्टी इयर्स के सबसे लोवेस्ट रेट पे है। तो ये सारी बातें ये दिखाती है कि अमेरिका में अभी कोई कोई मंदी का कोई चांस दिख नहीं रहा है, वेजेस बढ़ रहे हैं। अगर कोई सेक्टर है कि जहां अभी डिमांड में थोड़ी कमी आई है तो वो है रियल एस्टेट सेक्टर, जहां अभी थोड़ी सी आ, हमको दिख रहा है कि गिरावट आई है। तो अदरवाइज ज़्यादातर जो सेक्टर्स है वहां हमको अभी भी ग्रोथ बढ़ते हुए दिख रही है और इसी वजह से महंगाई कम होने के लक्षण अभी जल्दी नहीं। देखिए, जो महंगाई कम हुई हुई है वो सिर्फ गैस वाले सेक्टर में हुई है और गैस का मतलब है नॉट Crude और Crude से रिलेटेड गैस सेक्टर में कमी आने की वजह से इन्फ्लेशन में कमी आई है, लेकिन बाकी जो सेक्टर से रिलेटेड है वहाँ इन्फ्लेशन अभी भी काफ़ी है। <coughs> सॉरी। तो आगे बढ़ते हैं, आ, आते हैं यूरोप और चाइना में। तो यूरोप में एक नया संकट है, वहाँ एनर्जी के प्राइसेस काफ़ी बढ़ गए और सेम बात हुई है चाइना में। एनर्जी के प्राइसेस मतलब जो खास करके इलेक्ट्रिसिटी वगैरह पावर की जो प्राइसेस हैं वो बहुत ज़्यादा होने के वजह से वहाँ कई कई कंपनियाँ अपने यूनिट्स कुछ समय के लिए बंद कर रही हैं। तो इसका मतलब है कि वहाँ महंगाई अभी भी, मतलब अगर पावर सेक्टर में अगर महंगाई है तो आप इसका असर आपको बाकी सारे सेक्टर्स में दिखता है। तो ये एक बड़ा प्रॉब्लम हमको चाइना से भी दिख रहा है और यूरोप में भी दिख रहा है। अब बात करते हैं इंडिया की, तो इंडिया में ऐसा कोई अभी फ़िलहाल कोई ऐसा नेगेटिव डेटा इस बार नहीं है, लेकिन चूंकि हम लोग फॉलो करते हैं, अभी हम लोग काफ़ी नीचे से तीन हज़ार पॉइंट करीब करीब हम लोग ने ऊपर की छलांग मारी है। <coughs> सॉरी, तो ये तीन हज़ार पॉइंट या अट्ठाईस सौ पॉइंट की जो छलांग हम लोग नीचे से मारी है वो अब वहाँ एक ठहराव हमको दिखता है। अठारह हज़ार एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है Nifty में और यहाँ से एक आ, नीचे की ओर एक करेक्शन हमको देखने को मिल सकती है और जिसकी शुरुआत हमने देखा फ्राइडे में। और मैंने लास्ट वीक भी कहा था कि ये बेसिकली दिख रहा है कि हम लोग एक डाउन ट्रेंड ख़त्म होने में खने ख़त्म होने के लक्षण है, लेकिन ये वीक मैंने कहा था कि एक वीक हम देखेंगे तभी इसका कंफर्मेशन आएगा, लेकिन इस वीक में ऐसा कोई कंफर्मेशन आया नहीं है। और इस वीक का जो डेटा है, जो कैंडलस्टिक जो बनी है वो काफ़ी निगेटिव बनी है, जो बता रही कि रेजिस्टेंस के पास में आपने एक निगेटिव कैंडल बनाई है और ये एक आ, नीचे की ओर गिरने के संकेत दे रहा है। लेकिन चेंज वापस अगला हफ्ता हमको बताएगा नेक्स्ट वीक कि कैसी चाल चलती है। और अगर हम लोग नेक्स्ट वीक में भी एक रिवर्सल अगर आ जाता है, किसी तरह से एक ग्रीन कैंडल बन जाती है, तो हम लोग ऊपर की ओर चलना चालू करेंगे। फिलहाल के लिए अभी जो ट्रेंड है वो आज फ्राइडे का जो ट्रेंड है वो बता रहा है कि हम लोग ने अपने हाई को छू लिया है और यहाँ से करेक्शन आ सकती है। तो ये सब क्या है तो उसको हम लोग देखेंगे चार्ट में, और चार्ट में हम मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि क्या, क्या स्थितियां बन रही है। तो देखते हैं चार्ट क्या कह रहा है।
तो दोस्तों देखते हैं चार्ट क्या कह रहे हैं। और चार्ट पे सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं DOWJONES से, क्योंकि DOWJONES ये ग्लोबल इंडिकेटर हम लोग इसको मान सकते हैं, क्योंकि दुनिया अमेरिकन मार्केट के ताल पे नाचती है। तो पिछले हफ्ते मैंने एक चीज़ कहा था आपको कि हम लोग करीब करीब इस ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के पास में हैं और ये वीक डिसाइड करेगा कि क्या हम लोग इस आ, ये जो down down side trend line है उसको हम लोग क्या पार कर, या चैनल है क्या उसको हम लोग पार कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो देखिए ये पूरा वीक में शुरुआत में तो प्राइस ऊपर गई और बाद में वापस से उस लाइन के नीचे आ गई और एक अच्छी खासी हैमर, इन्वर्टेड हैमर यहाँ हम बनते दिख रहे हैं रेजिस्टेंस के पास में। तो ये काफ़ी एक निगेटिव साइन है और मुझे लगता है कि ये कुछ समय तक के लिए और नीचे आ सकता है। अभी कहाँ तक नीचे आएगा ये कहना थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो अभी के लिए फ़िलहाल हम लोग ये मानते हैं कि ये एक अच्छा खासा अप ट्रेंड बना हुआ है। क्या ये अप ट्रेंड वापस कंटिन्यू हो सकता है या नहीं हो सकता, ये हमको वापस वीकली कैंडल अगर इस लाइन के ऊपर बंद होती है तभी हम लोग जाके कहेंगे कि ट्रेंड रिवर्स हो चुका है। लेकिन अभी तक फिलहाल ट्रेंड रिवर्सल के हम लोग बाउंड्री लाइन पे खड़े हैं। ओके, तो देखते हैं नेक्स्ट वीक क्या होता है। DOWJONES की ये हालत है सेम। अगर हम लोग देखेंगे कि यूके यूके ने लेकिन अपना वीकली पे जो क्लोजिंग है वो अपने वीकली ट्रेंड लाइन के ऊपर नहीं दिया है। थोड़ा हम लोग इसको वापस से इसको देखना पड़ेगा नए तरीके से। ये जो ट्रेंड लाइन है बेसिकली ये कुछ ऐसी है, तो अभी हम लोग वहाँ से थोड़ा लंबा है, ठीक है। तो लेकिन जो यूके का मार्केट जो है वो ऑलमोस्ट अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ही है, तो इसको हम लोग ये नहीं बोलेंगे कि ये डाउन ट्रेंड चल रहा है। ओके, ये एक अप साइडवेज ट्रेंड है काफ़ी दिनों से, और वो साइडवेज ट्रेंड जो है वो अप ट्रेंड के अप ट्रेंड के बाद का साइडवेज ट्रेंड है, जिसको हम लोग कंसोलिडेशन बोल सकते हैं। तो यूके मार्केट अपने हाई के आसपास है। DAX ने ज़रूर से वापस से एक ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस को पकड़ के इस वीक में फिर से नीचे की ओर बढ़ना शुरू किया है। तो ये देखेंगे कि क्या हम लोग ये वीक बेसिकली हमको दिखा रहा है कि सब जो मार्केट है अपने रेजिस्टेंस के लेवल से नीचे आ रहे हैं। बात करते हैं NIKKEI की, तो NIKKEI भी डेफिनेटली इसने भी आ, जो है वीकली, लेकिन NIKKEI अपना वीकली अप ट्रेंड कायम रखने में बेसिकली सक्सेसफुल रहा है। हांगकांग और चाइना। ठीक है, वहाँ की स्थिति काफ़ी, वहाँ का, से काफ़ी नेगेटिव न्यूज़ आ आ रही हैं बार बार, और इस वजह से जो चाइनीज़ और हांगकांग के मार्केट है वो बेसिकली थोड़ा सा निगेटिव ट्रेंड लेके चल रहे हैं। तो देखते हैं, जैसे चाइना ने तो थोड़ा निगेटिव थोड़ा बताया, हांगकांग में काफ़ी निगेटिविटी रहा पूरे वीक में। तो कुल मिला के देखें तो ग्लोबल जो सिनारियो बन रहा है वो है नीचे की ओर। रेजिस्टेंस के पास में हमको एक निगेटिव कैंडल दिख रही है। ये निगेटिव कैंडल क्या अगले वीक में वापस एक पॉजिटिव ट्रेंड में बदल सकती है या निगेटिव ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा, ये हमको ये वीक वापस से बताए। तो हमको एक पूरा वीकली कैंडल कहाँ बनता है वो हमको बताएगा कि मार्केट की दिशा आगे से क्या रहने वाली है। तो अब बात कर लेते हैं कि Dollar, देखिए Dollar का लास्ट वीक भी मैंने कहा था कि अब हम लोग ऊपर की ओर वापस बढ़ना शुरू हो गए और ये बढ़ते रहे और अब हम लोग वापस से ऑल टाइम हाई के आसपास पहुंच गए। ओके, अगर हम लोग अभी इसको हम लोग छोटे टाइम फ्रेम में देखेंगे पंद्रह मिनट के, तो आपको हमको ज़्यादा बेटर दिखेगा। ओके, तो अब अगर हम लोग ये देखें तो हम लोग का जो पिछला हाई था, ओके, वो पिछले हाई के आस पास अभी हम लोग आसपास पहुंच गए। ओके, तो देखिए सेवेंटी नाइन नाइन्टी वन, तो ये लास्ट टाइम जो हाई बना था वो था एटी पॉइंट ट्वेंटी टू, और एटी पॉइंट ट्वेंटी टू का जो हाई बना था वो इंडियन मार्केट में नहीं बना था, अमेरिकन मार्केट में बना था। ये जो चार्ट है वो basically American market American market के हिसाब से, ना कि इंडियन मार्केट के हिसाब से। तो अमेरिकन मार्केट में जो रेट हुआ था एक्चुअली इंडियन मार्केट में, क्योंकि इंडियन मार्केट उस समय बंद हो जाते हैं जब अमेरिकन मार्केट खुलते हैं, तो वहाँ Trading चलते रहती है, इंडिया में बंद हो जाती है। तो ये जो अब है कि अब मुझे फिर से लग रहा है कि हम लोग फिर एक नए हाई की तरफ जा रहे हैं। तो इस वीक में हमको बाय करना है सेवेंटी नाइन नाइन्टी वन, ये जो अभी कल का जो हाई बना है उसके ऊपर अगर हम लोग रहते हैं तो हमको बाय करके ही चलना है। और एटी पॉइंट ट्वेंटी टू और एटी पॉइंट थर्टी एट ये हमारे नए टारगेट्स होंगे ऊपर साइड के। अगर ये नीचे करेक्ट होता है तो हमको सेवेंटी नाइन एटी के नीचे शॉर्ट करना है, सेवेंटी नाइन फिफ्टी फाइव और सेवेंटी नाइन थर्टी टू ये हमारे दो टारगेट्स होंगे। एक्चुअली लास्ट टाइम मैंने जो टारगेट दिया था सेवेंटी से ये seventy eight point sorry seventy nine point one four, okay, last week में मैंने जो आपको ये टारगेट दिया था और एग्जैक्टली वही टारगेट से ये मार्केट वापस घुमा हुआ है, तो वो हमारा टारगेट अचीव हुआ और वहाँ से मार्केट वापस ऊपर हुआ है। ये आप आप मेरा लास्ट वीक का वीडियो जाके चेक कर सकते हैं। फिर बात करते हैं Crude ऑयल की। Crude ऑयल बेसिकली अगर मार्केट नीचे रहेगा तो Crude Crude का भी प्राइस नीचे रहने के चांस है। तो आपको शॉर्ट करना है सेवन टू जीरो टू के नीचे, टारगेट होंगे सिक्स एट फोर थ्री और सिक्स सिक्स थ्री नाइन। लेकिन बाय करना है ऊपर की ओर, अगर प्राइस ऊपर की ओर निकलती है सेवन थ्री फाइव थ्री के ऊपर तो आप बाय करेंगे सेवन सिक्स फाइव नाइन, ये पहला टारगेट होगा, और एट जीरो एट फाइव ये दूसरा टारगेट होगा। शायद इतने तेज़ी से हम लोग इस वीक में ना बाय तो शायद हमारा जो फर्स्ट टारगेट होगा वो सेवन सिक्स फाइव नाइन और सेवन सेवन फाइव जीरो तक ही जा जाने के ज़्यादा चांस है, ऐसा मुझे लगता है। बाकी साइडवेज मतलब इसी रेंज में ये घूमने के आसार हैं। Gold को देख लेते हैं, और Gold ने इस वीक में बेसिकली एक अच्छी खासी गिरावट हमने देखी है, और क्योंकि ये Dollar का प्राइस बढ़ गया है और इसी वजह से हमने Gold में गिरावट देखी। Dollar इंडेक्स बढ़ने की वजह से Dollar हम Gold में गिरावट देख रहे हैं। तो Gold अगर Dollar ऐसे ही मतलब महंगा होता रहा या चढ़ता रहा तो Gold में हम लोग और भी गिरावट यहाँ देख सकते हैं। तो आपको करना क्या है, five one four two five के नीचे शॉर्ट करना है, five one zero five one zero nine zero ये हमारा टारगेट होगा, और five zero eight six four ये मेरा सेकंड टारगेट होगा नीचे की ओर। लेकिन प्राइस अगर ऊपर जाना है तो फाइव वन ट्रिपल सिक्स के ऊपर बाय करेंगे, टारगेट होंगे five two two zero two five two two hundred और फाइव टू फाइव हंड्रेड, आप वहाँ तक के ट्रेड टारगेट लेके चल सकते हो। फिर बात आती है Silver की। Silver यहाँ हमने बहुत ज़्यादा गिरावट देखी कंपेयर टू Gold, इसकी गिरावट थोड़ी ज़्यादा रही और अब हमको यहाँ से और गिरावट आते हुए दिख सकती है, लेकिन ज़्यादा गिरावट अब और आएगी ऐसा मुझे लगता नहीं। तो fifty five two ninety one के नीचे हम लोग इसको शॉर्ट करेंगे, ओके, और टारगेट होंगे fifty four one fifty one. वहाँ आता है तो एक बार के लिए हम लोग बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे, वापस target fifty six two twenty four के लिए। अगर fifty six two twenty four के ऊपर पहले से बढ़ना शुरू होता है तो फिफ्टी सेवन थ्री हंड्रेड और fifty eight thousand four hundred ये दो टारगेट्स के लिए हम लोग बाय कर सकते हैं। अगर उसके भी ऊपर निकला जिसके चांसेस थोड़े कम है तो फिफ्टी नाइन थ्री हंड्रेड ये हम हमारे तीसरा टारगेट को मान के चल सकते हैं। अब हम लोग ने देख लिया Global Market, हमने देख लिया Dollar, हम लोग ने देख लिया Crude, Silver, Gold, सारी चीज़। अब इन सब का भारतीय बाजार पर क्या असर होते हुए दिख रहा है, मार्केट के पोजीशन क्या रहेंगे और अगले हफ्ते के लिए क्या रेंज होगी, कहाँ आपको ट्रेड करना है, हम लोग उसकी चर्चा कर लेते हैं। तो बात करते हैं Nifty की। Nifty देखिए, मैंने लास्ट टाइम जैसे मैंने डाउ के लिए कहा था कि मैंने तो Nifty के लिए भी कहा था कि ये ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस से हम लोग ऊपर तो निकल गए हैं, लेकिन एक वीक और ज़रूरी है ये समझने के लिए कि क्या हम लोग अपसाइड में बने रहेंगे या नहीं बने रहेंगे। और हमने देखा कि आखिरी दिन बहुत तेज़ी से, और मेरा जो टारगेट था एट एटीन थाउजेंड का, एटीन थाउजेंड के बिल्कुल टच करके हम लोग वापस आए। आप ये देख सकते हो कि ये जो हाईएस्ट बना है नाइन नाइन्टी टू का, है ना, तो नाइन नाइन्टी टू का हाईएस्ट टच करके प्राइस एकदम झटके में नीचे आई है। और ये जो हमने नाइन नाइन्टी वन ये दिया हुआ है, तो यहाँ से जो अब एटीन थाउजेंड का हम लोग ने पहले था, वहाँ से प्राइस जैसी पहुँची जोर से नीचे की ओर आ गई और इसका ये नीचे का गिरना कंटिन्यूस रह सकता है। तो आप आपको कल के जो लेवल है उसके नीचे जब भी जहाँ भी प्राइस आती है वहाँ आपको शॉर्ट करना है। वहाँ का आपके साथ में आपका पहला टारगेट होगा seventeen thousand six hundred, price और उसके नीचे जाती है तो seventeen thousand six hundred fifty और और नीचे जाती है तो seventeen thousand one hundred fifty. ये तीन टारगेट्स के लिए हमको ट्रेड करना है और इस वीक के लिए ये मेरी वीकली रेंज होगी। ऊपर की ओर अगर हम लोग इस रेंज के जो ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर ही निकलते हैं तो मतलब ये रेंज होगी हमारी seventeen thousand seven hundred thirty. इसके ऊपर हम लोग निकलते हैं तो हमको बाय करके ही चलना है, मतलब यहाँ से नीचे उतरेगा फिर ऊपर चलेगा, तो हम लोग को वैसे इन लेवल्स पे फिर से बाय करने का अपॉर्चुनिटी मिल सकती है शायद, और फिर वापस हम लोग थोड़ा ऊपर चल सकते हैं। यहाँ से तो कहीं भी आपको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी जहाँ मिलेगी। इंट्राडे में हम लोग रोज़ चर्चा करते हैं, मेरे नए अलग वीडियो में जो मैं अर्ली मॉर्निंग डालता हूँ उसमें आपको इंट्राडे की स्थिति क्या होगी वो भी मैं आपको बताते रहता हूँ। और अगर यहाँ से हम लोग ऊपर रहेंगे तो अठारह सत्रह हज़ार सात सौ तीस या सात सौ पचास मान लीजिए, उसके ऊपर हम लोग रहते हैं तो हम बाय साइड में ही रहेंगे। फिर हमारे टारगेट्स होंगे वापस सत्रह हज़ार सॉरी एटीन थाउजेंड और एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड। इस एटीन थाउजेंड प्रोबेबली बहुत मुश्किल है तोड़ना, लेकिन एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड भी वो एक लेवल है जहां से हम लोग पहुंच के वापस से घूम सकते हैं। तो ये रेंज होगी मेरी Nifty के लिए। Banknifty की बात करते हैं तो Banknifty में हमको करना क्या है, राइट, हम हमारे लिए ये जो लेवल्स है ये इसके नीचे सेल, इसके नीचे उसके ऊपर बाय, तो लेवल कहाँ है thirty eight thousand nine hundred. इसके नीचे हम अगर जब भी रहेंगे हमारा सेल रहेगा और टारगेट्स होंगे thirty eight thousand one hundred ninety, दूसरा टारगेट होगा thirty seven two hundred seventy, तीसरा टारगेट होगा thirty six thousand seven hundred sixty four. Okay, तो ये मेरे तीन टारगेट होंगे नीचे की ओर जो मुझे इस वीक में आते हुए दिखते हैं। फिर हमको इन लेवल्स पे वापस रिवर्सल कहाँ मिलता है वो भी देखना है। तो शायद हो सकता है थर्टी सेवन टू हंड्रेड के बाद अगर हम लोग नीचे आते हैं और इसके ऊपर वापस निकलने लगते हैं तो हमको यहीं बाय करना है फिर। ओके, फिर हमको एक छोटा मोटा एक यहाँ से वापस eighty thirty eight thousand nine hundred के तक के लेवल आते हुए दिख सकते हैं। और इसके ऊपर जब भी हम लोग निकलते हैं वापस से thirty eight thousand thirty nine thousand eight hundred और फोर्टी थाउजेंड, ये दो टारगेट्स के लिए हम लोग ऊपर के साइड में बाय कर सकते हैं जब प्राइस इसके ऊपर जब निकल जाए तब। इस वीक के लिए मैं आपके लिए जो ट्रेड लेकर आया हूँ हम लोग उसकी भी चर्चा कर लेते हैं। तो पहला ट्रेड होगा मेरा विसाका इंडस्ट्रीज। ओके, विसाका इंडस्ट्रीज में हमको क्या है कि आ, हम लोग बात करते हैं डेली चार्ट पे आके। ओके, तो विसाका इंडस्ट्रीज में हमको जहां है इसके ऊपर जब भी हम लोग निकलते हैं तो हमको बाय करना है। ओके, स्टॉप लॉस हमारा कल का लो होगा तो फाइव जीरो एट का हमारा लो जो स्टॉप लॉस होगा। और टारगेट्स जो हमारे बनेंगे, देखिए पहला टारगेट हमारा होगा ये, दूसरा टारगेट होगा हमारा ये। तो हम लोग बाय करेंगे फाइव फोर्टी एट के ऊपर, फाइव नाइन्टी फाइव और सिक्स फोर्टी फोर, ये दो टारगेट्स के लिए, और हमारा स्टॉप लॉस होगा फाइव जीरो सेवन का। दूसरा स्टॉक जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो है ADANIPORTS. ADANIPORTS देखिए यहाँ अच्छी खासी बढ़त हमको यहाँ दिख रही है और बढ़िया एक चाल यहाँ बन गई है। और हमने देखा कि मार्केट कल जब धड़ाम गिर रहे थे उसके बावजूद ये शेयर ने अच्छी खासी बढ़त दिखाई है। तो एट सेवेंटी वन हमारे लिए इसके ऊपर जब भी निकलेगा हमारा हम बाय करेंगे और टारगेट होगा वन जीरो सेवन सेवन का, स्टॉप लॉस होगा seven seventy one seven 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 का। ओके, ये दो टा, टा, टारगेट आपका डबल का होगा, उसके हिसाब से आपको स्टॉप लॉस आपका थोड़ा बड़ा है लेकिन टारगेट भी आपका बड़ा रहेगा। और तीसरा स्टॉक जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो है बी एस एफ का। ओके, बी एस एफ में क्या करना है आपको, सिंपल चीज़ है, आप बाय करेंगे। सॉरी बी एस एफ मैंने ऑलरेडी दिया हुआ था आपको टू सेवन थ्री फाइव पे। ओके, ये मैं स्टॉक एक्चुअली मैंने ऑलरेडी दिया हुआ है through two seven three five पे। और आपको अब जो हम लोग का जो फर्स्ट टारगेट है वो अचीव हो गया है थ्री टू एट थ्री का। इनफैक्ट मैंने फर्स्ट टारगेट दिया था थ्री वन फाइव जीरो का और दूसरा टारगेट था three nine two five one का। तो वो हम ऑलरेडी टारगेट हमारा पहला वाला टारगेट ऑलरेडी अचीव होके उसके ऊपर हम लोग अभी ट्रेड कर रहे हैं। तो आपको इसमें बने रहना है नेक्स्ट टारगेट के लिए। ओके, और तीसरा जो ट्रेड मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो है BAJAJELEC का।
तो BAJAJELEC का जो आपका ट्रेड है वो आपको यहाँ बाय करके चलना है वन टू टू एट पे, टारगेट होंगे वन थ्री एट सेवन और वन फाइव नाइन जीरो का, और स्टॉप लॉस होगा आपका वन वन थ्री जीरो। तो ये जो ट्रेड है तीन, जिसमें आप इस वीक में ट्रेड करके अच्छा पैसा कमा सकते हैं और इवन गिरते हुए मार्केट में भी यहाँ आपको पैसे बनते हुए दिख सकते हैं बाय करके, है ना। तो ये है इस वीक का जो ट्रेड्स जो मैंने आपके लिए लेकर आया हूँ।
तो दोस्तों ये था इस हफ्ते का बाजार पे राय, और बाजार पे राय में मैंने आपको काफ़ी चीज़ों को डिटेल में समझाने की कोशिश की और I guess कि आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत पसंद आ रही होगी और इससे आपका फ़ायदा हो रहा होगा। अगर आपको कुछ भी ऐसा लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन अच्छी है और लोग और ज़्यादा लोगों तक पहुंचना चाहिए तो लाइक भी कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिए और वो भी इस इन्फॉर्मेशन का फ़ायदा उठा सके। आप ये काम ज़रूर कीजिए। और इसी के साथ में मैं आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार, जय हिंद। फिर मिलेंगे अगले हफ्ते बाजार पे राय में एक नए एपिसोड के साथ में। Bye bye.